तो बहुत बहुत स्वागत है जितने भी इंडियन Airforce लवर हैं इस देश के अंदर। एंड एग्जैक्टली AFCAT एंट्री की जब मैं बात करता हूँ तो one of the greatest entry मैं कहूँगा इंडियन Airforce के अंतर्गत ऑफिसर कैडर में सभी ग्रेजुएट अपीयरिंग और पास कैंडिडेट्स के लिए जिनके एग्जैक्टली बेहतरीन मौके मिलते हैं इंडियन Airforce में जाने के लिए flying branch, ground duty technical में और ग्राउंड ड्यूटी नॉन टेक्निकल में। आइए, नोटिफिकेशन तो आ ही चुकी है और इसका वीडियो भी आप देख ही चुके हैं, बट आज इसकी डिटेल, पूरे सिलेक्शन प्रोसेस, Syllabus बहुत डिटेल में बात करते हैं जिससे इस कंपटीशन के बारे में आपको बेहतर ढंग से पता चल सके और एग्जैक्टली कैसे अगले ढाई से तीन महीने में एक बेहतर प्रिपरेशन करके अपने स्कोर को 200 प्लस लाया जाए, ये भी बहुत अहम है। और इसके लिए मैं कहूँगा कि बिल्कुल आप चिंता ना करें, MKC के साथ जुड़िए। One of the best team है टीचर्स की जो बहुत बढ़िया से फोकस्ड आपको पढ़ाएगी, स्पेशली AFCAT बैच में, और एग्जैक्टली आपके स्टैंडर्ड को हम डेवलप करेंगे उस लेवल पर जहाँ आपका स्कोर 200 प्लस हो। आइए कुछ बेसिक बातों को समझते हैं। AFCAT 125 नोटिफिकेशन आउट हो चुकी है, वैकेंसीज ठीक ठाक है, इस बार 336 वैकेंसी रही। अब age eligibility, exam pattern, salary, बहुत सारी बातें हैं जिनके बारे में बात करना भी ज़रूरी है क्योंकि तभी इंटरेस्ट बढ़ता है सर, और Airforce में इंटरेस्ट तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा। Exam obviously Airforce common admission test, conducting body Indian Airforce है, दो बार साल में है, एक बार फैब में, एक बार अगस्त में। एग्जाम लेवल नेशनल लेवल का एग्जाम है। Mode of application obviously online है जो कि आप 2 दिसंबर से लेकर 31 दिसंबर तक अप्लाई कर सकेंगे। मोड ऑफ एग्जाम भी ऑनलाइन है, सीबीटी मोड में है। टोटल नंबर आप क्वेश्चन 100 है, हर क्वेश्चन 3 नंबर का है तो टोटल 300 मार्क्स बनते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो पहला स्टेप रिटन एग्जामिनेशन है जिसमें आपको 200 प्लस करना है। दूसरा स्टेप आपका एफएसबी है, इंटरव्यू, जिसमें आपको सर्विस सिलेक्शन बोर्ड का हिस्सा बनना है। फिर मेडिकल है एंड फाइनल आपकी मेरिट है। AFCAT 125 फॉर्म रिलीज पहले ही बता दिया 21 दिसंबर और लास्ट डेट 31 दिसंबर आपका रहेगा। ये तो रही शॉर्ट अपडेट हर तरह की जो इसके बारे में आपको जाननी चाहिए। पहली AFCAT 125 एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में सबसे अहम हो जाती है एज, नेशनैलिटी ऑब्वियसली इंडियन होनी चाहिए, बट फ्लाइंग ब्रांच के लिए 20 से 24 साल एज रखी गई है। फर्स्ट जनवरी 2026 का बैच है ये, क्योंकि दो बार बैच शुरू होते हैं तो एक साल की पूरी प्रक्रिया होती है। एंड उसके लिए डेट ऑफ बर्थ चाहिए सेकंड जनवरी 2002 से फर्स्ट जनवरी 2006। अगर आप कमर्शियल पायलट लाइसेंस होल्डर हैं तो दो साल का आपको और यहाँ पे बेनिफिट मिलेगा एज में अप टू 26 ईयर तक। तो यहाँ आपका सेकंड जनवरी 2000 से हो जाएगा फर्स्ट जनवरी 2006 तक। Ground duty technical non technical ये एग्जैक्टली होता ही 2026 है, तो सिंपली जो है सेकंड जनवरी 2000 से लेकर फर्स्ट जनवरी 2006 ये पर्टिकुलर डेट ऑफ बर्थ है। अब देख लीजिए आप इसके हिसाब से एलिजिबल हैं कि नहीं। अपीयरिंग है, पाँच डे कुछ भी है, बी हैं, बी टेक हैं, ग्रेजुएट हैं, सिंपल बी ए हैं, बी एस सी हैं, बी कॉम हैं, बी सी ए हैं, बी बी ए हैं, कुछ भी किए हैं आप ग्रेजुएशन लेवल पे, बैचलर डिग्री होनी चाहिए और eligible to apply for this form. AFCAT flying branch educational qualification की बात करें तो इसमें 10+2 में मैथ फिजिक्स होना जरूरी होता है, जिसमें 50% मार्क्स भी मांगे गए हैं। Must have obtained 50% marks in math and physics, मतलब दोनों को मिला करके 50 होना चाहिए, अलग अलग भी 50 हो जाए तो अच्छी बात है। एंड ग्रेजुएशन में ऑब्वियसली आपका 60% रिक्वायर्ड है, किसी भी स्ट्रीम से आपने ग्रेजुएशन किया फ्लाइंग के लिए एलिजिबल है।
बी बी टेक तो हर जगह एलिजिबल है ही। साथ ही साथ बात आती है जो है टेक्निकल पोस्ट की, तो एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग, AFCAT, इलेक्ट्रॉनिक्स, इसमें fifty percent marks each, math and physics ten plus two level पे मांगेगा, बाकी आपका सिंपली बी टेक होना चाहिए सिक्सटी परसेंट के साथ। AFCAT एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग मैकेनिकल में अगर हम जाएँ, एक इलेक्ट्रॉनिक्स एक मैकेनिकल है, इसमें भी सिक्सटी परसेंट जो है चाहिए आपका, ऑब्वियसली टेन प्लस टू लेवल पे भी, और टेक्निकली जो है ग्रेजुएशन लेवल पे तो सिक्सटी परसेंट चाहिए ही चाहिए यहाँ पे। एडमिनिस्ट्रेशन लॉजिस्टिक की बात करें तो इसमें सिंपली आपसे जो है ग्रेजुएशन मांगा गया है एडमिनिस्ट्रेशन लॉजिस्टिक में सिक्सटी परसेंट के साथ। वेपन सिस्टम ब्रांच की बात करें तो इसमें भी टेन प्लस टू में फिफ्टी परसेंट चाहिए मैथ फिजिक्स में, ग्रेजुएशन थ्री ईयर डिग्री होनी चाहिए, और बी बी टेक है तो प्लस ही है, बट यहाँ पे सिक्सटी परसेंट रिक्वायर्ड है। अकाउंट्स की बात करें तो बीकॉम डिग्री सिक्सटी परसेंट के साथ होनी चाहिए। AFCAT एजुकेशन की बात करें तो M B A, M C A, M A, M S C, degree in the English, physics, mathematics, chemistry, statistics, international relation, international studies, defence studies, psychology, computer science, IT management, mass communication, journalism, public relation with the minimum fifty percent marks in aggregate for the all paper put together. तो भाई मास्टर डिग्री होनी चाहिए, पचास परसेंट के साथ होनी चाहिए, आप एलिजिबल हैं। मेट्रोलॉजी की बात करें तो post graduate degree in any science stream, math, statistics, geography, computer application, environmental science, applied physics या ओशियनोग्राफी पे, मेट्रोलॉजी पे, एग्रीकल्चर मेट्रोलॉजी पे, इकोलॉजी इन्वायरमेंट पे, जियो फिजिक्स पे, environmental biology with minimum fifty percent marks in aggregate, मतलब आपका इसमें भी पोस्ट ग्रेजुएट मांगता है आपका मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट में, ठीक है। और यहाँ पे भी जो है ग्रेजुएशन लेवल पे भी फिफ्टी परसेंट क्या कर रखा है, ग्रेजुएशन लेवल पे फिफ्टी फाइव परसेंट मैंडेटरी कर रखा है। एनसीसी की बात करें तो obviously NCC air wing senior division C certificate holder हैं आप, और ग्रेजुएशन में आपका जो है सिक्सटी परसेंट है, टेन प्लस टू लेवल पर सिक्सटी परसेंट है, तो आप बिल्कुल एनसीसी स्पेशल एंट्री के माध्यम से भी एयर विंग में अप्लाई कर सकते हैं रिजर्व सीट्स के लिए। AFCAT 125 एग्जाम की बात करें तो क्वेश्चन सौ होंगे, हर क्वेश्चन तीन नंबर का तो तीन सौ हुआ, एक सौ बीस मिनट का टोटल टाइम है, वन मार्क्स नेगेटिव है, मतलब वन थर्ड की नेगेटिविटी है, जिसमें general awareness, verbal ability, numerical ability and reasoning and military aptitude के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे जो हंड्रेड होंगे। और एग्जैक्टली इसके स्पेसिफिक पढ़ना पड़ेगा, नहीं तो यही प्रॉब्लम है कि अच्छा स्कोर नहीं आ पाता कैंडिडेट्स का। तो आपको डाउट में नहीं रहना, अच्छा पढ़ना है, अच्छा परफॉर्म करना है, तो ये सारे ही टॉपिक एंड कॉन्सेप्ट आपको कवर करने होंगे। ब्रांच मैंने डिटेल बता ही दिया है। टोटल वैकेंसी जो है थ्री हंड्रेड थर्टी सिक्स है, ये वेल डिफाइंड है। फ्लाइंग में कितना है, एरोनॉटिकल जो है इंजीनियरिंग जो है वो इलेक्ट्रिकल में कितना है, मैकेनिकल में कितना है, male female, admin, logistic, accounts, education, metrology, weapon system branch, सब में कितनी वैकेंसी सब सामने है, एक बार आप ध्यान से देख लीजिए। टोटल मैंने बता दिया है। तो फाइनली मैं यही कहना चाहूँगा कि this is a great opportunity for all of you. आशा करता हूँ सब कुछ अवेयर कर दिया है मैंने, बस अब बढ़ चढ़ के दो दिसंबर को फॉर्म भरना है। बट फॉर्म भरने के साथ साथ इस बार सफलता भी ज़रूरी है और श्योर शॉट सक्सेस के लिए AFCAT स्पेशल बैचेस में है, रिटर्न से लेके एसएसबी तक। बिल्कुल welcome to MKC. Call करके nine six nine six double three double zero double three पर और बिल्कुल फॉर्म भरिए और इस बार इंडियन Airforce का हिस्सा बनिए। Thank you so much, wish you good luck. जय हिंद, जय भारत।